हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आपकी नई कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हिंदी विषय। आपके हिंदी विषय की पुस्तक का नाम है स्वरगुंजन। हमें स्वरगुंजन पुस्तक पढ़नी है हिंदी में। तो इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है, हम आगे देखते हैं कि हमें क्या क्या पढ़ना है। विषय सूची, पहला है आपका वर्णमाला। आपको पढ़ना है वर्णमाला के बारे में। उसके बाद से आपको पढ़ना है दो अक्षर वाले अमात्रिक शब्द। अमात्रिक मीन्स होता है जो कि बिना मात्रा के होता है। तो ऐसे सब अक्षर आप शब्द पढ़ने हैं आपको जो कि दो अक्षर से मिलकर बने हैं और उसमें मात्राएं नहीं लगी हैं, बिना मात्रा वाले दो अक्षर के शब्द पढ़ने हैं। उसके बाद तीन अक्षर वाले अमात्रिक शब्द पढ़ने हैं, बिना मात्रा वाले तीन अक्षर से बने शब्द पढ़ने हैं। उसके बाद से आपको पढ़ना है चार अक्षर वाले अमात्रिक शब्द, चार अक्षर से बने बिना मात्रा वाले शब्द पढ़ने हैं। उसके बाद से आपको पढ़नी है मात्राएं। अब मात्राएं में आपको कौन कौन सी मात्रा पढ़नी है? बड़ा की मात्रा पढ़नी है, छोटी की मात्रा पढ़नी है, बड़ी ई की मात्रा पढ़नी है, छोटा ऊ की मात्रा पढ़नी है, बड़ा ऊ की मात्रा पढ़नी है, री की मात्रा पढ़नी है। और हमें पढ़नी है किसकी मात्रा? ए की मात्रा। उसके बाद से आई की मात्रा, ओ की मात्रा, औ की मात्रा, अंग की मात्रा, चंद्रबिंदु की मात्रा, आहा की मात्रा। उसके बाद से हम पढ़ेंगे रारेफ की मात्रा, फिर रापदेन की मात्रा। तो इतनी मात्राएं हमें पढ़नी है। उसके बाद से हम पढ़ेंगे आधे अक्षर, फिर बारह खड़ी। तो इतना हमें पढ़ना है अपने स्वरगुंजन पुस्तक में। तो चलिए हम शुरू करते हैं अप-, अपना पहला टॉपिक वर्णमाला। वर्णमाला पढ़ना है हमें। आप सभी को पता होगा वर्णमाला किसे कहते हैं। वर्णों के समूह को वर्णमाला बोलते हैं। सभी वर्ण मिलकर वर्णमाला का निर्माण करते हैं, वर्णमाला बनाते हैं। सभी वर्ण एक साथ मिलकर वर्णमाला का निर्माण करते हैं। तो हिंदी वर्णमाला में कुल कितने वर्ण होते हैं? 52 वर्ण होते हैं। इसको हम हिंदी में बावन बोलते हैं। तो हिंदी वर्णमाला में 52 वर्ण होते हैं। इनको दो भाग में बांटा गया है।
थर्टीन स्वर और थर्टी नाइन व्यंजन। थर्टीन स्वर, थर्टी नाइन व्यंजन। थर्टीन को हिंदी में तेरह बोलते हैं और थर्टी नाइन को हिंदी में उनतालीस बोलते हैं। तो हिंदी वर्णमाला में थर्टीन स्वर होते हैं और थर्टी नाइन व्यंजन होते हैं। तो हमें स्वर और व्यंजन के बारे में पढ़ना है। तो पहले हम पढ़ेंगे स्वर के बारे में और उनकी मात्राएँ लगती हैं, स्वर की मात्राएँ लगती हैं। तो स्वर हम किसे कहते हैं? ऐसे वर्ड जो कि बिना किसी दूसरे वर्ड की सहायता से बोले और लिखे जाते हैं, उन्हें हम स्वर कहते हैं। ऐसे वर्ड जो कि बिना किसी दूसरी वर्ड की सहायता से लिखे और बोले जाते हैं, उन्हें हम स्वर कहते हैं। और स्वर की मात्राएँ लगाई जाती हैं। स्वर की मात्राएँ किस पर लगती हैं? व्यंजन वर्ण पर लगती हैं स्वर की मात्राएँ। तो हिंदी में कुल कितने स्वर हैं? थर्टीन स्वर हैं। पहला है आपका छोटा आ। छोटा आ से क्या होता है? छोटा आ से अनार। फिर बड़ा आ, बड़ा आ से आम, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से ईख, छोटा ऊ से उल्लू, बड़ा ऊ से ऊन। उसके बाद क्या आता है? री। री से ऋषि, ए से एड़ी, आई से ऐनक। फिर ओ, ओ से उखली, ओ से उखली, औ से औरत, अंग से अंगूर। अंग के बाद क्या आता है? अंग के बाद आता है आहा। आहा से कुछ नहीं। यहाँ पे आहा से कुछ नहीं है, इसका मतलब ये है कि आहा वर्ड से किसी भी शब्द की शुरुआत नहीं होती है। आहा वर्ड जो है इसकी केवल मात्राएं लगती हैं। आहा की मात्राएं व्यंजन वर्ण पे लगाई जाती हैं और शब्द बनाए जाते हैं। तो आहा से शुरू होने वाले शब्द नहीं होते हैं, ये शब्दों के बीच में लगते हैं या अंत में लगते हैं मात्रा के रूप में। तो इसकी मात्राएं व्यंजन वर्ण पे लगाई जाती है और शब्द बनाए जाते हैं। बिंदुओं को मिलाकर प्रत्येक अक्षर पढ़िए। यहाँ पे आपको बिंदु मिलाना है, अपनी बुक में आप बिंदु मिलाना और अक्षर को पढ़ना कि कौन-कौन से अक्षर यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो क्या लिखा हुआ है? छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, आहा। इसको हम ऐसे पढ़ेंगे। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आहा। हम फिर से इसको पढ़ते हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आहा। इसको ऐसे पढ़ते हैं हम। इसको अपने बुक में आप कंप्लीट करना। आगे हम पढ़ेंगे व्यंजन, व्यंजन के बारे में। तो हिंदी वर्णमाला में कुल कितने व्यंजन होते हैं? थर्टी नाइन व्यंजन होते हैं, जिनको अलग-अलग भाग में बांटा गया है। तो व्यंजन, इन पर मात्राएं लगती हैं। ऐसे वर्ण जो कि स्वरों की सहायता से बोले और लिखे जाते हैं, उन्हें हम व्यंजन कहते हैं। ऐसे वर्ण जो कि स्वरों की सहायता से लिखे और बोले जाते हैं, उन्हें हम व्यंजन वर्ण कहते हैं। व्यंजन वर्ण में पहला है आपका का वर्ग। इसको का वर्ग में बांटा गया है। तो का वर्ग में का से लेके अंगा तक के वर्ण आते हैं। का से कबूतर, खा से खरगोश, गा, गा से गमला, घा से घर, अंगा से कुछ नहीं। जैसे आपने पढ़ा अभी आ से कुछ नहीं, वैसे ही अंगा से कुछ नहीं। इसका मीन्स भी वही है कि अंगा वर्ण से किसी भी शब्द का शुरुआत नहीं होता है, या भी शब्दों के बीच में लगता है, आता है, या शब्दों के अंत में आता है अंगा वर्ण। अंगा वर्ण से किसी भी शब्द का शुरुआत नहीं होता है। बिंदुओं को मिलाकर प्रत्येक अक्षर पढ़िए। अब यहाँ भी आपको बिंदुओं को मिलाना है और प्रत्येक अक्षर को पढ़ना है। कौन-कौन से अक्षर यहाँ पे लिखे हुए हैं। यहाँ पे का लिखा हुआ है, खा लिखा हुआ है, गा लिखा हुआ है, घा लिखा हुआ, अंगा लिखा हुआ है। का, खा, गा, घा, अंगा। आप अपने बुक में वर्ण को मिलाना और इसको पढ़ना। आगे हम पढ़ेंगे चा वर्ग। चा वर्ग में कौन-कौन से वर्ण आते हैं? चा से लेकर इया तक के वर्ण आते हैं। चा से चरखा, छा से छतरी, जा से जग, झा से झरना, इया से कुछ नहीं। जैसे अंगा से कुछ नहीं था, वैसे इया से कुछ नहीं। अब इसका मीन्स भी वही होगा कि इया वर्ण से किसी भी शब्द की शुरुआत नहीं होती है। यह भी शब्दों के बीच में आता है या तो शब्दों के अंत में आता है। इससे भी किसी भी शब्द की शुरुआत नहीं होती है।
बिंदुओं को मिलाकर प्रत्येक अक्षर पढ़िए। अब यहाँ भी आपको बिंदु को मिलाना है और अक्षर को पढ़ना है। कौन कौन से अक्षर आए हैं? चा, छा, जा, छा, इया। चा, छा, जा, झा, इया। आप इसको अपने बुक में बिंदु को मिलाना और अक्षर को पढ़ना। आगे हम पढ़ेंगे टा वर्ग। टा वर्ग में टा से टा से लेकर अणा तक के वर्ण आते हैं। टा से टमाटर, ठा से ठठेरा, डा से डमरू, ढा से ढक्कन, अड़ा से कुछ नहीं। अब यहाँ से, यहाँ भी अड़ा से कुछ नहीं है। इसका मीन्स वही है कि अड़ा वर्ग से किसी भी शब्द की शुरुआत नहीं होती है, या भी शब्दों के बीच में लग आता है या तो शब्दों के अंत में आता है। अड़ा से भी किसी भी शब्द की शुरुआत नहीं होती है। बिंदुओं को मिलाकर प्रत्येक अक्षर पढ़िए। टा, ठा, डा, ढा, अड़ा। टा, ठा, डा, ढा, अड़ा। आपको अपने बुक में बिंदु को मिलाना है और अक्षर पढ़ने हैं। आगे हम पढ़ेंगे ता वर्ग। ता वर्ग में ता से लेकर ना तक के वर्ण आते हैं। तो कौन कौन से वर्ण आएंगे ता वर्ग में? ता, ता से तरबूज, था, था से थन, दा, दा से दवात, धा, धा से धनुष, ना, ना से नल। यहाँ भी आपको बिंदुओं को मिलाकर प्रत्येक अक्षर पढ़ने हैं। ता लिखा हुआ है, था लिखा हुआ है, दा लिखा हुआ, धा, ना। ता, था, दा, धा, ना, ये पांच वर्ण यहाँ पे लिखे हुए हैं। आपको बिंदु को मिलाना है और वर्ण को पढ़ने हैं। फिर आता है पा वर्ग। पा वर्ग में पा से लेकर मा तक के वर्ण आते हैं। पा से पतंग, फा से फन, बा से बतख, भा से भवन, मा से मछली। तो ये फाइव वर्ड जो है पा वर्ग में आते हैं। पा, फा, बा, भा, मा। अब यहाँ भी आपको बिंदुओं को मिलाना है और प्रत्येक अक्षर पढ़ने हैं। पा, फा, बा, भा, मा। अपने बुक में बिंदु को मिलाना और अक्षर को पढ़ना। आगे हम पढ़ेंगे ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन में या से लेके सा तक के वर्ण आते हैं। या से यज्ञ, रा से रथ, ला से लट्टू, वा से वक, वक मीन्स बगुला, सा से सलजम।
यहाँ भी आपको बिंदु को मिला के अक्षर पढ़ने हैं। या, रा, ला, वा, सा। या, रा, ला, वा, सा। आपको इसको मिलाना है और यहाँ पे इसको पढ़ना है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कौन से व्यंजन? अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन में आपका कौन कौन सा वर्ड आएगा? खष्टी सा, छोटा सा, हा। षष्ठी सा से होता है षटकोर, सा से सपेरा, छोटा सा से सपेरा, हा से हल। उसके बाद से आता है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन में कौन कौन से वर्ड आते हैं? छा छा से क्षत्रिय, त्रा त्रा से त्रिशूल, ज्ञा ज्ञा से ज्ञानी, छत्र ज्ञा। ये थ्री वर्ड संयुक्त व्यंजन में आते हैं। एक वर्ड और है आपका स्रा। ये चार वर्ड आते हैं संयुक्त व्यंजन में। छा, त्र, ज्ञा, स्रा। स्रा से श्रमिक, छत्र, ज्ञा, स्रा। ये चार वर्ड संयुक्त व्यंजन में आते हैं। बिंदुओं को मिलाकर प्रत्येक अक्षर पढ़िए। अब यहाँ भी आपको बिंदु को मिलाना है और सभी अक्षर को पढ़ना है। कौन कौन से वर्ण हैं? षष्ठी सा, छोटा सा, हा, छा, त्र, ज्ञा, स्रा। अब बिंदु को मिलाना और अक्षर को पढ़ना। अब ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में हम फिर से मिलेंगे और हम वर्डों को मिला के शब्द बनाएंगे। दो अक्षर वाले शब्द पढ़ेंगे, तीन अक्षर वाले शब्द पढ़ेंगे, चार अक्षर वाले शब्द पढ़ेंगे, फिर हम मात्राओं को लगा के शब्द बनाएंगे। तो आप इसको पढ़ना अगली कक्षा में। ओके बच्चों, गुड बाय।